नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gyan Samadhan में। मैं हूं ज्योति। दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर ले।
आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं आने वाला वर्ष आपके लिए कैसा रहेगा, जिन लोगों की राशि कुंभ राशि है। तो बात करेंगे कुंभ राशि वालों के लिए आने वाले वर्ष की कुछ खास बातों के बारे में। कौन सी खुशखबरियाँ इस वर्ष आपको प्राप्त होंगी, व्यापारियों को इस वर्ष कितना फ़ायदा होगा, जो मैरिड हैं उन जातकों के जीवन में इस वर्ष कितनी कितना प्रेम रहेगा, सिंगल जातक हैं जो कुंभ राशि के, क्या वो इस वर्ष मिंगल होंगे, आपकी हेल्थ इस वर्ष कैसी रहेगी, कौन सी सावधानियाँ आपको इस वर्ष बरतनी होंगी, करियर और एजुकेशन के क्षेत्र में कितनी सफलता इस वर्ष आपको प्राप्त होंगी, आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, कौन से आपके लिए इस वर्ष लकी कलर रहेंगे और कौन से कलर से आपको इस वर्ष अवॉइड करने होंगे। साल 2024 में कुंभ राशि के लिए कौन से नंबर लकी रहेंगे और कौन से अनलकी रहेंगे। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी कुंभ राशि है तो वर्ष 2024 में आपको बृहस्पति और शनि के कारण सभी कार्यों में सफलता मिलेगी। देवगुरु बृहस्पति का आशीर्वाद कुंभ राशि वालों को इस वर्ष प्राप्त होगा। ये पूरा वर्ष आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं सबसे पहले करियर और नौकरी इस वर्ष कैसी रहेगी, जॉब कैसी रहेगी जिनकी कुंभ राशि है। तो आपके राशि के स्वामी जो शनि देव हैं, आपकी कुंडली के इस वर्ष प्रथम भाव में रहकर तीसरे भाव, सप्तम भाव और दशम भाव पर दृष्टि डालेंगे, तब आपके कार्य क्षेत्र में आपकी उन्नति होगी। नौकरी में पदोन्नति के योग बन रहे हैं कुंभ राशि वालों, लेकिन आपको घमंड से इस वर्ष बचकर अपनी वाणी पर नियंत्रण रखने की ज़रूरत होगी। कार्य क्षेत्र में इस वर्ष आपके सहकर्मियों का आपको सहयोग मिलेगा, आपको साथ मिलेगा। करियर और नौकरी के लिए वर्ष बहुत उत्तम रहेगा। अगर आप नौकरी बदलने का विचार बना रहे हैं तो अगस्त के बाद आप इस मामले में विचार कर सकते हैं। ग्रहों की स्थितियां आपको अनुकूल रिजल्ट देंगी। तो साल 2024 आपकी जॉब के लिए, नौकरी के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, करियर के लिए भी कुंभ राशि वालों। चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कुंभ राशि वाले का बिजनेस कैसा रहेगा, यानी कि व्यापार की अगर बात करें तो ये वर्ष की शुरुआत बहुत ही अच्छी रहेगी। शनि के इस वर्ष सप्तम भाव पर दृष्टि रहेगी और सप्तम भाव के स्वामी सूर्य इस वर्ष एकादश भाव में रहेंगे। मंगल दसवें स्थान पर रहकर विराजमान रहेंगे। देवगुरु बृहस्पति मई के महीने में आपके तीसरे भाव में रहकर आपके सप्तम भाव, नवम भाव और एकादश भाव को देखेंगे, जिससे आपका भाग्य इस वर्ष प्रबल हो जाएगा। यदि साझेदारी का व्यापार नहीं है तो इस वर्ष आपकी उन्नति चार गुना होगी। यानी कि अगर आप खुद का बिजनेस करते हैं, कुंभ राशि के व्यापारी हैं और खुद का ही बिजनेस करते हैं, तो इस वर्ष आपको दो गुना चौगुना लाभ और मुनाफा प्राप्त होगा। व्यापार के लिए ये वर्ष श्रेष्ठ रहेगा, लेकिन अगर आप साझेदारी में कार्य करते हैं तो संभल कर रहें, आपके लिए ये अच्छा रहेगा।
चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कुंभ राशि जिनकी है और उनके एग्जाम्स के लिए, कंपटीशन के लिए, प्रतियोगिता के लिए, एजुकेशन के लिए ये वर्ष कैसा रहेगा। कुंभ राशि के स्टूडेंट्स के लिए वर्ष की शुरुआत थोड़ी कमज़ोर रहने वाली है। शनि के कारण आपका पढ़ाई में मन कम लगेगा और ध्यान केंद्रित नहीं होगा स्टडी पर। मेहनत करते रहेंगे तो इस वर्ष आपको सफलता प्राप्त होगी। देवगुरु बृहस्पति का सहयोग आपको प्राप्त होगा, जिससे आप हर प्रतियोगिता और परीक्षा में सफलता प्राप्त करेंगे। वर्ष के अंत में पुनः शिक्षा में व्यवधान उत्पन्न होंगे, रुकावटें आ सकती हैं। शनि के कारण ये कुछ स्थितियाँ बन सकती हैं, लेकिन अगर आप मेहनत करेंगे इस समय तो आपको सफलता अवश्य मिलेगी। उच्च शिक्षा के लिए विदेश जाने के योग इस वर्ष बन रहे हैं, जिनकी राशि कुंभ है। तो स्टूडेंट की शिक्षा इस वर्ष मेहनत के दम पर रहेगी। जितनी मेहनत आप ज़्यादा करेंगे उतनी सफलता इस वर्ष आपको ज़्यादा प्राप्त होगी। बढ़ते हैं आगे, बताते हैं आपको कुंभ राशि वालों के लिए साल 2024 में प्रेम, रोमांस, परिवार, रिश्ते, रिलेशनशिप, फैमिली, लव लाइफ के लिए ये वर्ष कैसा रहेगा। तो कुंभ राशि वालों, दूसरे भाव में राहु के चलते और वर्ष की शुरुआत में मंगल का इस वर्ष दूसरे भाव पर दृष्टि डालना परिवार के सदस्यों के बीच कड़वाहट और गलतफहमियों को पैदा करेगा। लेकिन शुक्र और बुध जैसे ग्रह इस वर्ष आपके चतुर्थ भाव पर पूर्ण तौर से दृष्टि करेंगे, जिसके चलते वर्ष की शुरुआत में ही परिवार में खुशी भी आ जाएगी। तो घबराने की ज़्यादा बात नहीं होगी, परिवार में मिठास भी घुलेगी और प्यार भी रहेगा। माता पिता के साथ आपके संबंध इस वर्ष अच्छे रहेंगे। तीसरे भाव में बृहस्पति, देवगुरु बृहस्पति की उपस्थिति होगी, जिसके चलते इस वर्ष आपके आपके भाई बहनों से संबंध मधुर होंगे। इसके बाद दोस्तों चतुर्थ भाव में देवगुरु बृहस्पति जाएंगे, जिससे आपके पारिवारिक संबंधों में और आपकी लव लाइफ में प्रेम प्रगाढ़ होगा। अगर आप किसी को पसंद करते हैं, कुंभ राशि है आपकी, तो दोस्तों सूर्य और मंगल जैसे गर्म प्रकृति के ग्रह इस वर्ष आपके पांचवें भाव पर दृष्टि डालेंगे। जिसे भी आप पसंद करेंगे उससे आपकी शादी हो जाएगी, जिससे प्रेम संबंधों में गर्माहट बढ़ेगी। सूर्य और मंगल की दृष्टि पूर्ण रूप से आपकी लव लाइफ पर रहेगी। तो दोस्तों इस वर्ष आप प्रेम विवाह भी कर सकते हैं, यानी कि लव मैरिज के योग इस वर्ष ज़्यादा रहेंगे। तो साल 2024 आपकी लव लाइफ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। जो मैरिड हैं उनके जीवन में भी दोस्तों इस वर्ष मिठास घुलेगी, लेकिन बीच बीच में दोस्तों राहु के कारण कुछ कड़वाहट आ सकती है। तो इस वर्ष अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें और सोच समझ कर बोले। अपने प्रियतम पार्टनर के साथ प्यार से रहेंगे तो आपकी लव लाइफ और भी ज़्यादा इस वर्ष बेहतर होगी। चलिए दोस्तों अब आपको बताते हैं कुंभ राशि वालों के लिए आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी। तो इस वर्ष आपके तीसरे भाव में बृहस्पति बैठकर आपके सप्तम भाव को देखेंगे, नवम भाव को देखेंगे और एकादश भाव, तीनों भावों पर अपनी दृष्टि डालेंगे, जिसके चलते आपकी आमदनी इस वर्ष बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी करेगी। धन लाभ के प्रबल योग बनेंगे। सूर्य और मंगल ग्रह आपके एकादश भाव में रहने के कारण आपको उत्तम आर्थिक लाभ इस वर्ष प्राप्त होगा।
राहु महाराज पूरे वर्ष आपके दूसरे भाव में रहेंगे कुंभ राशि वालों, जो आपके खर्चों में बढ़ोतरी बनाएंगे। लेकिन दोस्तों खर्चे भी हो जाएंगे और आपके पास धन की जमा पूंजी भी और ज़्यादा बढ़ेगी, तो इस मामले में आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं होगी। आर्थिक स्थिति इस वर्ष बहुत ही ज़्यादा और बेहद शानदार हो जाएगी। चलिए दोस्तों अब आपको बताते हैं आपकी हेल्थ कैसी रहेगी। कुंभ राशि के लिए वर्ष 2024 में शनि देव की कृपा से आपकी हेल्थ बेहद अच्छी रहेगी, लेकिन दूसरे भाव में राहु और आठवें भाव में केतु की उपस्थिति होने से आपको इस वर्ष अपनी सेहत का ध्यान भी रखना होगा, क्योंकि दोस्तों इस वर्ष अष्टम भाव में केतु के होने से आपको पेट से संबंधित कुछ रोग होने की संभावनाएं बढ़ रही हैं। तो आप ऐसा भोजन ना करें जिससे दोस्तों आपकी हेल्थ खराब हो जाए। बाहर के खाने से परहेज करें तो इस वर्ष आपकी हेल्थ के लिए अच्छा रहेगा, अन्यथा पेट से संबंधित दिक्कतों का सामना आपको पूरे वर्ष करना पड़ेगा, तो ध्यान रखें। अब बात करते हैं साल 2024 में कुंभ राशि के लिए lucky number, lucky dates, lucky colour कौन से रहेंगे। तो दोस्तों वर्ष 2024 में आपके लिए लकी नंबर्स रहेंगे सिक्स और आठ। लकी डेट्स इस साल की दोस्तों आपके लिए six, eight, fifteen, seventeen, twenty three और ट्वेंटी सिक्स आपके लिए लकी डेट्स रहेंगी। इन दिनों आप विशेष कार्य करेंगे तो आपको लाभ होगा। एक, दो और नौ तारीख को आपको कोई भी शुभ काम नहीं करना, इन बातों का ध्यान रखें। इस वर्ष आपके लिए लकी रंग, लकी कलर रहेगा ब्लू, यानी कि नीला कलर आपके लिए कुंभ राशि वालों सबसे ज़्यादा शानदार रहेगा, सफलता दिलाएगा। लेकिन इस वर्ष आपको रेड और ब्लैक यानी कि लाल और काले रंग से बचना होगा, ध्यान रखें। चलिए दोस्तों अब आपको बताते हैं कुछ खास उपायों के बारे में जो Aquarius के लिए बहुत ही ज़्यादा शानदार सफलता दिलाएंगे। तो इस वर्ष अगर आप कन्या भोजन कराएंगे और उनके चरण छूकर उनका आशीर्वाद लेते रहेंगे तो ये आपके लिए सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस वर्ष अगर आप हनुमान जी के मंदिर में मंगलवार के दिन तिकोना ध्वज जो लाल रंग का होता है वो ज़रूर लगाएं। इससे आपको दोस्तों जो दिक्कतें आ रही थी आपके कार्य क्षेत्र में, आपकी लाइफ में, वे सभी दूर हो जाएंगी और आपको सफलता प्राप्त होगी। तो दोस्तों साल 2024 कुंभ राशि के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन बीच-बीच में राहु और शनि के कारण कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। तो अगर आप विशेष उपाय करेंगे तो आप उन कार्यों में भी दोस्तों सफलता प्राप्त करेंगे जिनमें कुछ विघ्न और अड़चने आ रही थी। तो साल 2024 आपके लिए बेहद ही खास हो जाएगा। साल 2024 जिनकी राशि कुंभ है, और कौन से कलर इस वर्ष आपको पहनने होंगे और कौन से अवॉइड करने होंगे मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। आप इनको फॉलो करेंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा साल 2024 जिनकी राशि कुंभ है।
दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा बताई गई ये सभी जानकारी पसंद आई हो तो आप Gyan Samadhan चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।